दोस्तों आज की कहानी है छोटी बहू तुम्हें इस घर में रहना है तो हमेशा छोटा बनकर ही रहना पड़ेगा। दोस्तों कहानी शुरू करने से पहले अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो कर लीजिए ताकि आपके पास पहुंचे हर नया वीडियो। अब तो दो वक्त का खाना भी समय से मिल जाए वही गनीमत है। ऐसा बुरा हाल किसी का भी न हो। बुढ़ापे में बहुत बुरा हाल हो रहा। माँ और पापा का खाना बनाने वाली भी रखा था, लेकिन तीन महीने ही में छोड़कर चली गई। ननद किरण से सास ससुर के बारे में सब जानकर नलिनी को न ही दुख हुआ और न ही खुशी। अपने ससुराल वालों के प्रति उसकी संवेदनाएं कब की खत्म हो चुकी हैं, फिर भी उसे थोड़ा आश्चर्य हुआ कि उनकी लाडली बहू रुचि के रहते हुए उनको खाना बनाकर खिलाने वाली की क्यों जरूरत पड़ गई। रुचि भाभी ने बहुत बड़ा धोखा दिया माँ और पापा को। जब तक जायदाद माँ पापा के नाम थी, रुचि भाभी और रोहन भैया उनकी चाकरी करते थे। रुचि भाभी भी माँ से पूछे बिना एक काम नहीं करती थी, लेकिन अब एक गिलास पानी भी नहीं पूछते। जिस लाडले पोते प्रेम के लिए सब किया वह अब गलती से भी उनके कमरे में नहीं जाता। बहुत बुरा हाल है भाभी माँ और पापा का। अगर हो सके तो आप बोलते बोलते किरण रुक गई। दीदी अब उन लोगों के बीच में मैं क्या बोल सकती हूँ, ये आपके माँ पापा सोन और रुचि के बीच का मामला है। और जहाँ तक धो धोखे की बात है तो धोखा किसने और किसको दिया आप भी अच्छे से जानती भी हैं और समझती भी हैं। जब आपको उस समय सब ठीक लग रहा था तो आज रुचि और सोन की करनी धोखा कैसे लगने लगी। आप मुझे ये सब बता क्या कर क्या चाहती हैं कि मैं अपने साथ हुए धोखे को भूल जाऊं और उन्हें अपने साथ ले आऊं? तो माफ़ कीजिएगा दीदी, मेरा इतना बड़ा कलेजा नहीं है। सबको अपने कर्मों का फल यही मिलता है। आपके माँ बाप ने सोन और रुचि को जो सिखाया वही आज शुद्ध समय उन्हें वापस मिल रहा। वैसे भी किस हक से आप ये बोल रही? शायद आप भूल गई कि मुझे रोहन और मेरी बेटियों को आपके माँ बाप पापा ने न सिर्फ अपनी जायदाद से बल्कि अपनी जिंदगी से भी बेदखल कर दिया था। अंतिम वाक्य बोलते बोलते नलिनी का गला रुक गया और उसने फोन काट दिया। रोहन मन सुखलाल जी और प्रमीला जी का बड़ा बेटा, जिससे उन दोनों को ही काफी उम्मीदें थी, लेकिन उनकी उम्मीदों पर पानी फिर गया जब रोहन ने उनके फैमिली बिजनेस पर बैठने से मना कर दिया। रोहन सर्विस करना चाहता था और जल्दी उसकी बैंक में सर्विस लग गई। कुछ अपना ही बड़ा इस बार देखते हुए मन सुखलाल जी ने रोहन को बैंक में सर्विस करने की इजाज़त दे दी। परमिला जी की भी इच्छा अपूर्ण रह गई। जब सर्विस लगने के बाद रोहन ने अपनी पसंद की लड़की नलिनी से शादी कर दी। नलिनी को घर की बड़ी बहू तो बना दिया, लेकिन दिल से कभी नहीं अपना पाए। अब मनसुख लाल जी और परमिला जी का सारा प्यार सोन पर बरसता। सोन का पढ़ने में कोई खास रुचि नहीं थी। किसी तरह वह ग्रेजुएट हुआ और मनसुख लाल जी के साथ फैमिली बिजनेस करने लगा। जल्दी सोन को बिजनेस समझ आ गया और ये भी कि जितना रोहन भैया महीने में सैलरी पाते वह दो दिन में ही बिजनेस में कमा लेता। परमिला जी ने भी सोन की शादी अपनी पसंद की लड़की से की। रूसी को नलिनी के आगे ज़्यादा मान सम्मान दिया जाता और रही सही कसर तब पूरी हो गई जब नलिनी ने दो बेटी और रूसी ने घर का वारिस बेटा दिया। किरण भी माँ का ही साथ देती। रूसी को वह हमेशा भाभी होने का मान देती, लेकिन नलिनी की छोटी सी छोटी बात का मुद्दा बना देती। घर में जब सभी का रवैया नलिनी के प्रति अच्छा नहीं था तो रूसी भी क्यों पीछे रहती। और फिर वह तो परमिला जी की लाडली बहू थी जिसने उनके वंश को आगे बढ़ाने का मान रखा। बिजनेस संभालते हुए सोन के भी मन में ये बात घर कर गई कि जब बिजनेस वह अकेले संभाल रहा तो इसमें रोहन भैया की कैसे हिस्सेदारी होगी, सारा बिजनेस सिर्फ उसी का है। नलिनी और रोहन सब समझते थे, लेकिन वह दोनों अपनी बेटियों के साथ खुश थे। देखते देखते समय बीत गया। रूसी के बेटे प्रेम के पांचवें जन्मदिन पर बहुत ही भव्य आयोजन किया गया। नलिनी की बड़ी बेटी निशा ने कौतूहलवश परमिला जी से पूछा, दादी आपने कभी हमारा जन्मदिन इतने धूमधाम से क्यों नहीं मनाया और आप प्रेम के गले में क्या पहनी रही? परमिला जी प्रेम के गले में सोने की चैन और हाथ में सोने का कड़ा पहनाया। ये सब मेरे लाडले का है दादी, मुझे भी ऐसा कड़ा और चैन चाहिए। निशा प्रेम के हाथ का कड़ा छूकर बोली, परे हट लड़की। परमिला जी ने निशा का हाथ झटक दिया। ये देख रोहन बर्दाश्त नहीं कर पाया और बोल पड़ा, माँ बच्ची है वह, उसके साथ आप कैसे भेदभाव कर सकती हैं? आज तक आप मेरे और नलिनी के साथ जैसा भी व्यवहार कर रही थी हम लोग शुभ थे, लेकिन अपनी बेटियों के साथ ये सब नहीं सहन करूंगा। सहन तो करना पड़ेगा भैया, आपको भी और भाभी को भी। आप शायद जानते नहीं, ओहदा उसी का बड़ा जिसने वंश आगे बढ़ाया, और आपने तो दोनों ही जगह माँ पापा को धोखा दिया। न आपने उनका फैमिली बिजनेस आगे बढ़ाया और न खानदान। आपको इस घर में रहना है तो हमेशा छोटे बनकर ही रहना होगा। अभिमान से ग्रस्त सोन के मुंह से ये सब सुनकर रोहन दंग रह गया। उसने मनसुख लाल जी की तरफ देखा तो उन्होंने सोन की बात को सही ठहरा दिया। हमारी नज़र में तुम उस दिन पराई हो गए थे जब तुमने अपनी अलग राह चुनकर एक बाप के दिल को धोखा दिया। अरे तुम्हारे बैंक में सर्विस करते हुए भी तुमने मेरा लोन पास नहीं किया, धोखा दिया तुमने मुझे। पापा, इसे धोखा नहीं ईमानदारी कहते हैं, देश के प्रति और देशवासियों के प्रति ईमानदारी। आप चाहते थे कि आपके आधे अधूरे पेपर पर आपको करोड़ों का लोन पास कर दूं, ये धोखा मैं नहीं कर सकता। रोहन ने पापा को दो टूक जवाब दे दिया। तो ठीक है, आज मेरा भी एक फैसला सुन लो, मेरा लोन पास करवाओ या फिर हमारी जायदाद और जिंदगी से बेदखल हो जाओ। वैसे भी हमने अपनी सारी जायदाद सोन और प्रेम के नाम करने का सोच लिया है। मनसुख लाल जी ने अपना अंतिम फैसला सुना दिया। रोहन ने माँ और किरण दीदी की तरफ देखा तो उन लोगों के चेहरे ने बता दिया कि सभी का वही फैसला है। रोहन ने नलिनी और बच्चों के साथ घर छोड़ दिया और उसके बाद कभी पीछे मुड़कर नहीं देखा। आज बरसों बाद किरण दीदी का फोन आया और वह माँ बा पापा की दुर्दशा बता रही थी। सच ही है, अपनों से किया धोखा लौट कर वापस आता ही है।